हम लोगों ने जमीन वाले तो यार गाइस काफी ज्यादा डेथ रन को क्लियर किया है, मगर यार गाइस ये वाला डेथ रन आसमान में बना हुआ है। और ये सिर्फ डेथ रन नहीं है गाइस, ये डेथ रन और डेथ ट्रैप का कॉम्बो है जिसके अंदर सारे के सारे स्पेशल यूनिट्स हैं। आप लोग को यहाँ से हल्क दिख रहा होगा और ये वाला ब्राचियोसॉरस भी कस्टम है। हम लोग एक काम करते हैं कि एक एक करके सारी की सारी पहले आर्मी को देखेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंगली हम लोग अपनी आर्मी को खड़ा करेंगे। मगर यार गाइस सबसे पहले यहाँ पे प्लाज्मा कैनन लगा हुआ है जो कि मेरी आर्मी को यहाँ से आगे जाने देगा नहीं, तो इसको तोड़ने का भी कोई ना कोई बंदोबस्त हम लोग कर लेंगे। अभी बस यार हम लोगों ने सारी की सारी आर्मी को देखना है। यहाँ पर एक छोटा सा रूम है जिसके अंदर लगी हुई है मशीन गन। हम लोग यहाँ से थोड़ा सा और आगे जाके देखते हैं तो यार यहाँ पर एक लाइटनिंग गन है और साथ में दो केजेस हैं। इस वाले केजेस के अंदर तो यार डिनोनिचस है और यहाँ पर भी ये आर्क वाला यूनिट है। इसका नाम क्या था shinchan? अरे यार हमने मुझसे तो इसका नाम भूल गया। चॉप तुझे याद है क्या? अरे पता है डिलोरोपस कुछ नाम था इसका यार। हाँ वैसे डिलोरोपस, हाँ कुछ इस तरह का नाम था। लेकिन खैर हम लोग यहाँ से आगे जाके देखते हैं तो यार यहाँ पे खड़ा हुआ है आर्क का स्पाइनो और पीछे खड़ा हुआ है मॉन्स्टर डायनासोर। ये ब्लू कलर का यार काफी ज्यादा खतरनाक डायनासोर। हम लोग यहाँ से पीछे जाके देखते हैं तो यार यहाँ पे तीन बैलिस्टा है और मजे की बात यह है कि यार यहाँ पे कोई भी दीवार नहीं है। और आप लोग को ये भी पता होगा कि बैलिस्टा की थ्रो कितनी तेज होती है। अगर तो हम लोगों ने यहाँ पे छोटे यूनिट्स को खड़ा किया तो फिर तो यार ये वाले बैलिस्टा सारे के सारे हम लोग के यूनिट्स को नीचे फेंक देंगे। नीचे तो कुछ भी हम लोग को दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन इनको तोड़ने का भी बंदोबस्त मैंने कर रखा है। हम लोग यहाँ से थोड़ा सा आगे जाके देखते हैं तो यार ये वाला डायनासोर भी काफी ज्यादा ओपी है। मेरे ख्याल से तो आर का कार्चेडोंटोरस या फिर पता नहीं इसका क्या नाम है। हम लोग यहाँ से आगे जाके देखते हैं तो यार यहाँ पे दो स्टीगोसोरस खड़े हुए हैं जो कि उल्टे होकर खड़े हुए हैं, क्योंकि स्टीगोसोरस अटैक करते हैं अपनी टेल से। मानना पड़ेगा काफी ज्यादा प्लानिंग के साथ ये वाला डेथ रन बनाया हुआ है। थोड़ा सा अगर और पीछे जाके देखें तो यहाँ पर ये मॉन्स्टर स्नेक है। अब ये स्नेक जब हम लोग के यूनिट्स के ऊपर झपटेगी तो फिर तो यार गाइस थोड़ी सी दिक्कत होने वाली है। मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। हम लोग पहले देखते हैं कि यहाँ पे यूनिट्स टोटल है कितने। तो यार यहाँ पे टोटल 59 यूनिट्स हैं, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग के पास भी अपनी आर्मी खड़ी करने के लिए बहुत ही ज्यादा जगह है। थोड़ा सा हम लोग और आगे जाएंगे और यहाँ पे खड़ा हुआ है बैलिस्टा वाला एलिफेंट। रॉकेट एलिफेंट का तो सुना था, मगर है इसके ऊपर बैलिस्टा लगा हुआ है। थोड़ा सा अगर हम लोग और आगे जाएं तो यहाँ पे इतना मोटा ब्राचियोसॉरस, लगता है कि आर का या फिर जुरासिक वर्ल्ड का यूनिट होगा। अरे भाई वो तो ठीक है, मगर कुछ ज्यादा ही बड़ा नहीं है साइज में यार। ये तो यार चौप में देख रहा हूँ साइज में कुछ ज्यादा ही बड़ा है, मगर एक सेकंड यहाँ से देख। अरे भाई पेट बाहर निकल रहा है इसका यार। हाँ लगता है कि खाता पीता है। खैर हम लोग यहाँ से पीछे जाके देखते हैं तो यहाँ पे हल्क खड़ा हुआ है, काफी ज्यादा खतरनाक होता है ये। मगर यार हम लोग थोड़ा सा और आगे जाके देखते हैं, मगर उससे पहले हम लोग ऊपर देखेंगे और ऊपर खड़ा हुआ है ऑगर लॉर्ड जो कि ऊपर से हथौड़ियां मारेगा। मगर हम लोग इसको कैसे मारेंगे? लगता है कि मुझे भी अपनी लाइफ और वेपन को साथ में लेके निकलना होगा अपनी आर्मी के साथ। हम लोग थोड़ा सा और आगे आगे देखते हैं तो यहाँ पे इतने ज्यादा पंचेस, यहाँ से आगे कौन निकलेगा? ये सारा डेथ रन तो है ही है, मगर यहाँ डेथ रन के साथ में डेथ ट्रैप भी है और इसके अंदर एक डेथ ट्रैप नहीं है, इसके अंदर तीन चार डेथ ट्रैप है। काफी ज्यादा बड़ा है। और एक बैलिस्टा यहाँ पर, दूसरा बैलिस्टा यहाँ पर, जितना हो सकता था गाइस यहाँ पे आर्मी खड़ी हुई है। थोड़े से हेलो यहाँ पे इस वाले केज के अंदर बंद हुए हैं और यहाँ पे खड़े हुए गॉर्गन और थॉर। अबे यार गाइस गोर हैमर के नकली थॉर खड़े हुए हैं यहाँ पर, ये लोग भी बचेंगे नहीं। हाँ वैसे यार गाइस ये लोग भी नहीं बचेंगे। हम लोग थोड़ा सा और आगे जाते हैं, दो रॉकेट एलिफेंट खड़े हुए हैं, लेकिन अभी पता नहीं इसके अंदर क्या होगा। तो यार गाइस यहाँ पे भी गोरगन और यहाँ पे भी गोरगन, बीच में जगह खाली है। थोड़ा सा और आगे जाके देखते हैं। ये वाली रो यार गाइस सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है मुझे, क्योंकि यार गाइस यहाँ पे सबसे पहले तो एक लैंड माइन लगा हुआ है। लैंड माइन के पीछे ये shinchan का मॉन्स्टर है। अरे अरे हमने ये मेरा मॉन्स्टर है और यार हमने ये बहुत ज्यादा खतरनाक है। ये तो मुझे पता है कि ये काफी ज्यादा खतरनाक है, मगर इसके पीछे जो चीज खड़ी हुई है ये मुझे कुछ ज्यादा ही डिफरेंट लग रही है। स्कॉच को तो हम लोगों ने देखा हुआ है, लेकिन shinchan और chop ये क्या चीज है? ये डायनासोर है या फिर क्रोकोडाइल है? अरे यार हमें ये वाला डायनासोर सबसे ज्यादा पावरफुल डायनासोर है, इसके पास बहुत ज्यादा पावर्स होती है। वाकई में shinchan दिखने में तो मुझे कुछ ज्यादा ही खतरनाक लग रहा है, लेकिन यार गाइस आप लोग देख रहे हो जब ये काटेगा ना तो इसके ये छोटे वाले दांत हम लोग के यूनिट को डैमेज तो करेंगे, लेकिन जो ये बड़े वाले दांत है ना ये तो यार गाइस नहीं छोड़ेंगे हम लोग की आर्मी को। बोन स्पाइक से भी ज्यादा खतरनाक दांत है, क्योंकि यार इसके अंदर बिल्ट इन आते हैं ये वाले दांत। अरे यार हमें लेकिन इसको डिफीट कैसे करेंगे? तुम लोग भी मेरे साथ अपनी आर्मी खड़ी करोगे क्या? अरे हाँ रे हाँ, मैं और chop भी आपके साथ पार्टिसिपेट करेंगे। इससे ज्यादा अच्छी क्या ही बात हो सकती है। टोटल यार हम लोगों ने देख लिया कि 59 यूनिट्स हैं। अभी इसके अकॉर्डिंगली हम लोगों ने अपनी आर्मी को खड़ा करना है यहाँ पर, और मैं तो सोच रहा हूँ कि सारे के सारे स्पेशल यूनिट्स को खड़ा करें। सबसे पहले तो यार मेरी लाइफ और वेपन्स यहाँ पर आ चुके हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यार मैं सोचूं कि हम लोग यहाँ पे खड़े करें अपने आर्मी के तीन हाइड्रा को, और बस सारी की सारी जगह भर देंगे यार। हाँ ना यार, तो अब सारी की सारी जगह हम लोग भर देंगे, बिल्कुल भी मौका नहीं देंगे किसी को भी। हम लोग के मैनाटोर भी यहाँ पर आ चुके हैं, लेकिन इतना यहाँ पे काफी नहीं रहेगा। गॉर्गन को खड़ा करूँ क्या? बल्कि नहीं यार गाइस, गॉर्गन चलो खड़ा कर देते हैं। हम लोग यहाँ पे खड़े करेंगे चार गॉर्गन को, गॉर्गन भी इंपॉर्टेंट है। और हम लोग के 23 यूनिट्स यार गाइस यहाँ पर हो चुके हैं। अभी बस साथ में मैं यहाँ पे खड़े करता हूँ अपनी आर्मी के दो स्कॉट्स, और नॉर्मल यूनिट्स यार गाइस हम लोग के 25 काफी रहेंगे। अभी यहाँ पे बारी है स्पेशल यूनिट्स को खड़े करने की। अरे भाई कौन कौन से यूनिट्स खड़े करेंगे यार? चौपया तुम लोग सरप्राइज के लिए रेडी हो जाओ, मैं अपने स्पेशल यूनिट्स को यहाँ पर लेकर आने वाला हूँ। और गाइस आप लोग भी फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे प्रेस कर देना। अरे यार हमें ये तो डीमन स्पाइनोसॉरस के यूनिट्स हैं। हाँ यार shinchan ये बार डीमंस मेरे पास ही रहते हैं। और यार साथ में हम लोग के पास यहाँ पे रेड वाले डायनासोर्स, और इनके साथ यार हम लोग के पास STEEL SONIC भी है। अरे भाई ये तो बहुत खतरनाक लग रहे हैं, इनकी आंखों के अंदर खून है क्या यार? अरे यार अब तुम लोगों ने नॉर्मल सोनिक तो देखे होंगे, मगर यार ये वाले STEEL SONIC है काफी ज्यादा खतरनाक है, मगर इतना यार यहाँ पे काफी रहेगा नहीं। हम लोगों ने इन वाले प्लाज्मा कैनन को भी तोड़ना है, तो मैं काम करता हूँ कि यहाँ पे खड़े करता हूँ अपने आर्मी के तीन ऑगेलॉर्ड, और बाकी के ऑगेलॉर्ड गाइस मैं यहाँ पे सबसे आगे खड़े करूंगा। ऑगेलॉर्ड गाइस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हम लोग के लिए। लगता है कि यार इतनी आर्मी काफी रहेगी। अरे भाई वाकई में इतनी आर्मी बहुत है यार, लेकिन हम लोगों ने इस बार डेथ रन को एक ही गो के अंदर क्लियर करना है। I hope कि गाइस हम लोग क्लियर कर लेंगे। अरे भाई करेंगे, 110% क्लियर करेंगे यार। गया chop, प्लाज्मा कैनन एक सेकंड में टूट गया है। अभी हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा आगे जाकर देखते हैं। ऑगेलॉर्ड तो यार बहुत ज्यादा ओपी खेल रहे हैं। आप लोग क्या बोलते हैं, अपनी लाइफ और वेपन को ले आऊं क्या? बल्कि मुझे लगता है कि लाइफ और वेपन को लेकर आने की जरूरत है नहीं फिलहाल के लिए। तो यार हम लोग के ऑगेलॉर्ड ही काफी ज्यादा खतरनाक है। मगर ये लोग वापस क्यों आ रहे हैं? इन लोगों ने यहाँ पे क्या चीज देख ली है, वापस क्यों आ रहे हैं ये लोग? लगता है कि बाकी की आर्मी का वेट कर रहे हैं। आप लोग देख रहे हो क्या गाइस, गॉर्गन, माइनोटॉर, स्कॉर्च, डीमन, सारी की सारी आर्मी हम लोग के साथ। मगर इस वाली मशीन गन को सिर्फ और सिर्फ ऑगेलॉर्ड तोड़ सकता है। ऑगेलॉर्ड को हथौड़ी मारनी होगी, नहीं तो ये वाली मशीन गन मेरी सारी की सारी आर्मी को मार देगी। अरे यार हमने मगर हम लोग की आर्मी ने मशीन गन को तोड़ दिया। ओपी खेल रहे हैं shinchan, ये लोग काफी ज्यादा ओपी खेल रहे हैं। लेकिन वेट, ये एक स्पाइनोसॉरस मेरी इतनी आर्मी के साथ लड़ने के लिए आ गया। नहीं बचेगा यार, बचने का जीरो चांस है इसका। ये वाला स्पाइनोसॉरस बिल्कुल भी नहीं बचेगा, मगर यार इसने ऑगेलॉर्ड को मार दिया।
ऑगे लॉर्ड को मार दिया तो क्या हुआ, हम लोग की आर्मी के इतने ज्यादा हाइड्रा और इतने ज्यादा ऑगे लॉर्ड हैं, बचेगा नहीं आएगा ये वाला स्पाइनोसॉरस भी बचेगा नहीं। हाइड्रा ने आप लोग देख रहे हो किस तरह काट लिया इसको। अभी इसके मरने का टाइम आ चुका है और गाइस गया ये वाला स्पाइनोसॉरस भी गया और STEEL SONIC भी आएगा, काफी ज्यादा ओपी है, लेकिन साइज में छोटे तो इन लोग को आगे जाने में दिक्कत हो रही है। गॉर्गन भी यहाँ पे बाहर आ चुके हैं और एक STEEL SONIC यहाँ पे आगे खड़ा हुआ है, लेकिन अब ये वाला डिनोचस किस तरह मरेंगे? ये तो साइज में कुछ ज्यादा ही छोटे हैं और ये लोग तो बाहर भी नहीं आ रहे हैं, तो ये लोग मरेंगे कैसे? अरे हम लोग कोई ना कोई यूनिट इनको काट लेगा यार। एक STEEL SONIC हम लोग का अंदर चला गया और सारे के सारे डायनासोर्स को मार दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी दोबारा बाहर नहीं आ पाएगा। लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ पे आगे जाकर देखते तो यार सांप यहाँ पे कैसे आ गए? ये सारे के सारे सांप तो वहाँ पे खड़े हुए थे, वहां से यहाँ पर आ गए। लगता है कि इन लोग को भी मरने की कुछ ज्यादा जल्दी है। गए यार गाइस, सारे के सारे सांप भी चले गए, मगर वेट यार गाइस यहाँ पे हल्क भी आ चुका है और सिर्फ हल्क नहीं, यहाँ पे ब्राचोसोरस भी आ गया है। हल्क तो यार गाइस कुछ ज्यादा ही बना बना के मुक्के मार रहा है हाइड्रा को, मगर ये सारे के सारे आर्मी यहाँ पे क्या कर रही है? लगता है कि इन लोग से वेट नहीं हुआ। काफी ज्यादा ओपी प्लानिंग है। हम लोग की आर्मी भी बहुत ज्यादा है ना, तो इस वजह से यार इन लोग की भी सारी की सारी आर्मी यहाँ पर आ चुकी है। मगर ये वाला हल्क यार गाइस बहुत ज्यादा पेल रहा है मेरी आर्मी को, इसको मरना होगा। मगर सबसे ज्यादा खतरनाक चीज है गाइस ये वाले बैलिस्टा है। इन वाले बैलिस्टा को तोड़ने के लिए ऑगे लॉर्ड को सामने आना होगा, मगर यार गाइस ये तो नीचे गिर गया। मेरी काफी ज्यादा आर्मी नीचे गिर गई है। और ये वाला ऑगे लॉर्ड क्या कर रहा है? अरे भाई ये तो आसमान को देख रहा है यार। अबे जिंदा हो मर गए? अरे यार हमें लगता है कि मर गया, लेकिन shinchan मुझे लगता है कि ये मर के भी नहीं मरा, जिंदा लग रहा है। अरे भाई मर गया, आगे जाके देखते हैं क्या हो रहा है यार। ये वाला डीमन भी मर चुका है, ये वाला डायनासोर भी मर गया, हाइड्रा भी मर गया। आर्मी काफी ज्यादा खतरनाक है और बैलिस्टा को तोड़ दिया गाइस हाइड्रा ने। ये हाइड्रा ने यार गाइस बहुत ही अच्छा काम किया, बैलिस्टा को तोड़ दिया है। हाइड्रा को बहुत ज्यादा तीर लगे, नीचे वाले दोनों के दोनों मुंह इसके मर चुके हैं, मगर बैलिस्टा को तोड़ दिया इसने। अब ये वाले स्टेगोसॉरस बेचारे क्या करेंगे, ये तो ऑलरेडी अंदर फंसे हुए हैं। जब तक ये लोग बाहर आएंगे तब तक मेरे हाइड्रा इन लोग को पेल देंगे। अभी तक सबसे ज्यादा ओपी काम तो यार हम लोग की आर्मी के हाइड्रा कर रहे हैं और साथ में ऑगे लॉर्ड कर रहे हैं। ये वाला डीमन लगता है कि पागल वागल हो गया है। अरे भाई बहुत खतरनाक है ना यार, है तो यार चौप काफी ज्यादा खतरनाक। और मुझे लगता है कि मुझे अपनी लाइफ और वेपन को उठाने की जरूरत ही नहीं है, मगर यहाँ पे हेल हाउंड भी है और मुझे पक्का पता है कि ये वाला हेल हाउंड भी यहाँ से बाहर तो नहीं आएंगे, मगर हेल हाउंड तक पहुंचने से पहले हम लोग को इन वाले पंचिंग ग्लव्स को तोड़ना है। ये भी काफी ज्यादा मुश्किल होगा। मगर वेट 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 यार गाइस, मेरी आर्मी क्या कर रही है? ये वाला एलिफेंट कैसे मरेगा? इसको तो सिर्फ और सिर्फ ऑगे लॉर्ड मार सकते हैं, लेकिन ऑगे लॉर्ड के सामने खड़े हुए हाइड्रा और ऑगे लॉर्ड की सारी की सारी हथौड़ियां हम लोग के हाइड्रा को लग रही हैं। अब इससे ज्यादा बुरी किस्मत क्या ही होगी। दो माइनोटॉर भी नीचे चले गए। ये वाला हाथी बिल्कुल गलत जगह पे खड़ा हुआ है। एक दफा हम लोग के हाइड्रा ने रास्ता छोड़ दिया ना तो फिर ये वाला हाथी मर जाएगा, मगर यार गाइस हाइड्रा रास्ता नहीं छोड़ रहे। गया यार गाइस फाइनली ये वाला हाथी मर चुका है, मगर हम लोग की आर्मी के एक माइनोटॉर भी नीचे गिर गया और दो माइनोटॉर बेचारे यहाँ पे खड़े हुए हैं। अब ये लोग यहाँ पे खड़े होके क्या ही करेंगे, इनको मरना होगा। दो माइनोटॉर यार गाइस हम लोग के मर जाएंगे, मगर दो माइनोटॉर के साथ साथ ऑगे लॉर्ड भी यहाँ पर आ चुका है। सारा का सारा प्लान यार गाइस ये लोग चौपट कर रहे हैं। अभी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑगे लॉर्ड ही ऐसा यूनिट है जो कि हम लोग को जितवा सकता है, मगर दो ऑगे लॉर्ड यहाँ पे नीचे खड़े हुए हैं और दो माइनोटॉर भी यहाँ पे नीचे आ चुके हैं। लेकिन जो ऊपर ऑगे लॉर्ड खड़ा हुआ था वो मर गया है और अभी सामने यहाँ पे पंचिंग ग्लव्स लगे हुए हैं।
ये वाला STEEL SONIC बेचारा क्या करेगा? नहीं वैसे आएगा STEEL SONIC के बस की बात नहीं है। ऑगे लॉर्ड की तरह तुम लोग को जल्दी आना होगा, इनकी स्पीड बहुत ही स्लो है। और ये वाला ऑगे लॉर्ड पता नहीं क्या कर रहा है यहाँ पर। ये दो ऑगे लॉर्ड और ये दो मैट और हम लोग के जाया हो गए, और सिर्फ और सिर्फ हाइड्रा की वजह से, क्योंकि अगर हाइड्रा ने यहाँ पे रास्ता रोका हुआ था। अगर तो यहाँ पे हाइड्रा नहीं होते ना तो ये वाले ऑगे लॉर्ड इस वाले हाथी को एक सेकंड में मार देते। लेकिन अभी भी हम लोग की आर्मी के अंदर काफी ज्यादा ऑगे लॉर्ड है तो सही, हम लोग को दिक्कत नहीं होगी। मगर अभी ये आप लोग देख रहे हो कि यार गाइस गॉर्गन को मार रहे हैं, सामने पंचिंग ग्लव लगे हुए हैं और ये लोग गॉर्गन को मार रहे हैं। अभी मेरी आर्मी धीरे धीरे आगे की तरफ तो जा रही है, मगर आगे कौन सी चीज मुश्किल है? एक तो ये वाला डायनासोर खतरनाक है। अरे बट डायनासोर नहीं, ये मॉन्स्टर है यार। हाँ हाँ, एक तो ये वाला मॉन्स्टर खतरनाक है, और ये मुझे कोई एससीपी यूनिट लग रहा है, पता नहीं मुझे इसका नाम तो नहीं पता है, मगर यार गाइस ये है काफी ज्यादा खतरनाक। और बीच में लैंडमाइन भी तो है, अब क्या करेंगे यार गाइस, लैंडमाइन काफी ज्यादा खतरनाक है। अगर तो ये फट गया ना तो मेरी आर्मी के काफी ज्यादा यूनिट्स मर जाएंगे। मगर यहाँ पे रास्ता बहुत छोटा है और मेरा हाइड्रा लगता है कि मर गया। स्कॉच अभी तक जिंदा है, स्कॉच को चाहिए कि अपनी पावर्स निकाले, स्कॉच की पावर जमीन पे काम करती है। मगर वेट, ये सब लोग तो आगे जा रहे हैं। अबे यार गाइस ये क्या कर रहे हैं? यहाँ पर एटलीस्ट एक ऑगेलॉर्ड को तो आना होगा। आ गया गाइस, एक ऑगेलॉर्ड यहाँ पर आ चुका है। बस बस बाकी की जरूरत नहीं है, ये एक ऑगेलॉर्ड यहाँ पे काफी रहेगा। हाँ वैसे यार गाइस ये एक ऑगेलॉर्ड यहाँ पे काफी रहेगा। मैं एक काम करता हूँ कि इनका हेल्थ बार ऑन करता हूँ ताकि हम लोग को पता चले कि इनकी हेल्थ कितनी है। अबे यार गाइस हम लोग की आर्मी भी यहाँ पे मरने वाली है, बल्कि काफी ज्यादा यूनिट्स यार गाइस हम लोग के मर चुके हैं। डीमन भी गया काम से। नहीं वैसे यार गाइस ये सारी की सारी आर्मी को ऑगेलॉर्ड डिफीट कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे बाहर देखते तो आप लोग देख रहे हो कि इतनी पतली जगह के अंदर एक हाइड्रा और दो ऑगेलॉर्ड मर गए और एक हाइड्रा यहाँ पे मर गया। STEEL SONIC पता नहीं क्या ही कर रहा है, मगर गॉर्गन और थॉर वगैरह मर गए। अभी आगे ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। हाँ वैसे अभी आगे का रास्ता ज्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन मेरी आर्मी के सिर्फ और सिर्फ तीन ऑगेलॉर्ड और एक स्कॉच बचा है और एक ये डीमन और एक ये STEEL SONIC बचा है। नहीं वैसे आगे मॉन्स्टर को ये लोग नहीं मार पाएंगे, मुझे आना पड़ेगा। मुझे फटाफट से अपनी लाइफ और वेपन को उठा के आगे जाना होगा। हम लोग का बंदा आएगा काफी ज्यादा स्लो है, लेकिन मैं यहाँ पे खड़े होके भी आएगा निशाने मार सकता हूँ। आप लोग क्या बोलते हैं कि सारे मॉन्स्टर को यहाँ से गोली मारूं क्या? लेकिन अगर मैंने इसको यहाँ से गोली मारी ना तो फिर यार गाइस ये लैंडमाइन के पास जाके फट जाएगा। हाँ वैसे ये प्लान ओपी है। और एक STEEL SONIC आप लोग देख रहे हो कि यार गाइस यहाँ पे खड़ा हुआ है, कितना ज्यादा नूबड़ा है, इसको आगे जाना चाहिए। हम लोग की आर्मी ऑलरेडी काफी कम है और ये यहाँ पे फंसा हुआ है, मगर अभी मुझे देख के यार गाइस ये चल पड़ा है। एक नंबर की नूबड़ी आर्मी है। एक STEEL SONIC हम लोग का यहाँ पे फंसा हुआ है गाइस, ये तो बाहर नहीं आ सकता। डेथ रन के खत्म होने के बाद हम लोग इसको निकालेंगे, मगर एक STEEL SONIC मेरे आगे आगे जा रहा है। अभी पता नहीं यार गाइस मेरी आर्मी कहाँ तक पहुंची होगी। फंस गया है गाइस, ये दोबारा फंस गया। एक काम करता हूँ कि पहले अपनी आर्मी को देखता हूँ कि वो कहाँ पे पहुंची है, उसके बाद अपनी लाइफ और वेपन को उठाऊंगा। कहाँ पे गई मेरी आर्मी? ये क्या कर रही है, रिवर्स जा रही है क्या? अरे यार गाइस ये क्या कर रही है, तो वापस आ गए। लगता है कि आगे का रास्ता भूल गए, मगर अभी ये लोग आगे जा रहे हैं। मेरी लाइफ कहाँ पर है? ये रही। लेकिन यहाँ पे मुझे हेल्थ बार शो हो रहा है और हम लोग के स्कॉच की टांगे टूट गई हैं क्या? हाँ वैसे आएगा लगता है कि इसकी टांग वांग टूट गई है, लेकिन कोई बात नहीं, अभी मुझे आगे जाना होगा। आप लोग देख रहे हो कि मेरे ऑगे लॉर्ड की हेल्थ कितनी कम है, ये लोग सर्वाइव नहीं करेंगे ज्यादा देर। जो भी करना है मुझे करना है। हम लोग की आर्मी के दो ऑगे लॉर्ड और मैट और यहाँ पे भी खड़े हुए हैं, ये लोग भी बेचारे यहाँ पे फंस चुके हैं, ये लोग भी बाहर नहीं आएंगे। मगर हम लोग को यहाँ से अपनी आर्मी के ऑगे लॉर्ड दिखाई दे रहे हैं। एक ऑगे लॉर्ड की हेल्थ बहुत कम है, मर जाएगा यार गाइस, ये एक ऑगे लॉर्ड तो मरेगा। हाँ वैसे यार गाइस एक मरेगा, मुझे जल्दी करना होगा। साथ में इन वाले बॉक्सेस को भी तोड़ देता हूँ। मेरे बंदे की स्पीड यार गाइस कुछ ज्यादा ही स्लो है और मेरे पास टाइम भी कम है, मुझे जल्दी से आगे जाना है। पहुंच जाएंगे पहुंच जाएंगे। अगर तो यार हम लोग टाइम पे पहुंच गए फिर तो ठीक है, लेकिन अगर हम लोग थोड़ा सा भी लेट हो गए ना तो फिर मेरी सारी की सारी आर्मी मर जाएगी। और फाइनल बॉस यूनिट को वेपन से मारना है इतना आसान नहीं है। ये वाला डीमन कुछ ज्यादा ही स्लोली स्लोली आगे जा रहा है, मगर प्रोग्रेस दिखा रही है। लगता है कि मेरी आर्मी आगे पहुंच गई। हाँ वैसे यार मेरी आर्मी आगे पहुंच चुकी है और मैं भी पहुंचने वाला हूँ। मुझे लगता है कि हम लोग जीतेंगे यार, हम लोग को जीतना होगा। यहाँ पे अंदर कौन फंसा हुआ है? अबे यार गाइस ये STEEL SONIC तो एक नंबर का नूबड़ा यहाँ पे दोबारा फंस गया और लगता है कि हम लोग की बाकी सारी की सारी आर्मी मर चुकी है। हाँ वैसे यार हम लोग की सारी की सारी आर्मी यहाँ पे मर गई क्योंकि यहाँ पे बीच में लैंड माइन था। लेकिन यार गाइस अपने ऑगे लॉर्ड का बदला तो मैं लूंगा और सबसे पहले मैं इसको मारने वाला हूँ हेडशॉट शॉटगन से। अबे यार गाइस गया। हेडशॉट के सामने ये लोग बचेंगे नहीं। और अभी यहाँ पे सामने खड़ा हुआ है बॉस यूनिट, जिसको हर बार की तरह हम लोग पिस्टल से मारने वाले हैं। मगर वेट यार गाइस ये तो कुछ ज्यादा ही फास्ट है, थोड़ा सा हम लोग को भागना होगा। पीछे मेरा डीमन भी तो है, देखते हैं कि मेरा डीमन इसको मार पाता है या फिर नहीं। इसकी स्पीड बहुत तेज है और यार गाइस ये मेरे पीछे पीछे आ रहा है, काफी ज्यादा खतरनाक है। हाँ भाई डीमन देखते हैं कि इसको मार पाता है या फिर नहीं। अबे यार गाइस डीमन को एक सेकंड में मार दिया इसने, ये तो कुछ ज्यादा ही खतरनाक चीज है। एक काम करता हूँ इसको थोड़ा सा और भगाता हूँ, देखता हूँ कि STEEL SONIC इसको मार पाता है या फिर नहीं। हाँ भाई STEEL SONIC बचा लो मुझे। अबे यार गाइस ये तो कुछ ज्यादा बुरे तरीके से नोच रहा है। STEEL SONIC इसके ऊपर अटैक क्यों नहीं कर रहा? कैसे अटैक करेगा, इतने ज्यादा बैलिस्टर लगे मैं इसके ऊपर। नहीं यार गाइस STEEL SONIC नहीं जीत पाएगा, ये क्या खतरनाक राक्षस है। थोड़ी सी गोलियां मारता हूँ इसको, मगर एक सेकंड एक सेकंड एक STEEL SONIC कुछ ना कुछ करेगा। STEEL SONIC यार गाइस काफी ज्यादा खतरनाक है। और अभी हम लोग की आर्मी के अंदर यार गाइस बस यही यूनिट बचा है। थोड़े से मेरे यूनिट्स वहां पे भी खड़े हुए हैं, लेकिन वहां तक जाने में हम लोग को काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। मुझे लगता है कि STEEL SONIC कुछ ना कुछ करेगा। अगर तो STEEL SONIC ने इसको नहीं मारा तो फिर इसको यार गाइस मैं मारूंगा पिस्टल से, क्योंकि यार गाइस हम लोग के डेथ रन का रूल होता है हमेशा हम लोग लास्ट यूनिट को पिस्टल से मारते हैं। लेकिन मुझे लगता नहीं कि यार गाइस ये पिस्टल से मरेगा, मगर हम लोग ट्राई करेंगे। वेट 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 वेट, लगता है कि STEEL SONIC को नीचे फेंकने लगा है। मुकाबला तो यार STEEL SONIC भी कर रहा है। मुझे लगा था कि इसके पास ज्यादा पावर्स नहीं होगी, मगर यार STEEL SONIC भी मुकाबला कर रहा है। लेकिन इस बार डायनासोर की बाइटिंग पावर आप लोग देख रहे हो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। अभी तक इसने इसको पकड़ा हुआ है और यार छोड़ा नहीं है अभी तक इसने, मानना पड़ेगा इसकी बाइटिंग पावर बहुत खतरनाक है। और अभी STEEL SONIC गया, हम लोग का STEEL SONIC मर गया। लेकिन अब ये वाला डायनासोर यहाँ से बाहर कैसे आएगा? अरे भाई ये तो यहीं पे फंस गया यार। हाँ नहीं यार चुप, देख STEEL SONIC मर तो गया है, लेकिन उसने हम लोग का काम आसान कर दिया है। अभी हम लोग इसको मारने वाले हैं पिस्टल से। अरे भाई पिस्टल से मरेगा तो सही ना यार, मरेगा। CHOP इसका मुंह देख कितना ज्यादा खतरनाक है। अगर तो इसने मुझे एक दफा काट लिया तो फिर यार गाइस ये मुझे छोड़ेगा नहीं, कुछ ज्यादा ही खतरनाक मुंह है। अबे यार गाइस काट लिया इसने मुझे, अब क्या करूंगा? अरे अभी ये नहीं छोड़ेगा आपको यार। CHOP यार मैं इसको गोलियां तो मार रहा हूँ, इससे पहले कि ये मुझे मारे मैंने इसको मार दिया। अबे यार गाइस बाल बाल बचे, काफी ज्यादा मुश्किल था। अरे यार हमें लेकिन ऊपर विक्ट्री लिखा नहीं है। SHINCHAN विक्ट्री के लिए हम लोग को इन वाले फ्लैग को कलेक्ट करना होगा। अरे भाई फ्लैग के पास जाएंगे, विक्ट्री लिखा हुआ आएगा तभी तो मजा आएगा यार। ठीक है यार CHOP, अगर तू बोलता है तो मैं जा रहा हूँ। लेकिन यार अगर आप लोग को ये वाला गेम प्ले ओपी लगाओ तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर देना। हम लोग ऑलमोस्ट फ्लैग के पास पहुंच गए और फाइनली यार गाइस ऊपर विक्ट्री भी लिखा हुआ आ गया है। मैं आप लोग से मिलता हूँ एक और गेम प्ले के अंदर। Till then take care and bye bye.